तीन साल की बच्ची को पहले मृत घोषित कर दिया गया। तेरह घंटे बाद अंतिम संस्कार के समय वो अचानक ही जिंदा हो जाती है और एक दो घंटे के बाद फिर उसकी जान चली जाती है। सोचिए, अगर आपके सामने ऐसी घटना हो तो क्या होगा। ये सोच कर ही रोंगटे खड़े हो जाते हैं कि स्वर्ग सिधार चुका व्यक्ति अचानक ही जिंदा हो जाए तो उसके अपने ही उससे दूर भागने लगेंगे। लेकिन यहाँ एक छोटी सी बच्ची के साथ ऐसी ही घटना हुई है, जो कि पहले अस्पताल में भर्ती होती है। डॉक्टर की लापरवाही की वजह से उसकी जिंदगी के साथ खिलवाड़ होता है और अब उसकी अंतिम संस्कार की तैयारी होती है तो अचानक ही बच्ची अर्थी पर उठकर बैठ जाती है, रोने लगती है। मामला हैरान करने वाला है, जो कि आपको आगे सेगमेंट में हम बताएंगे कि क्या है पूरा खबर। मगर उसकी पहले नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे स्पेशल सेगमेंट अजब गजब में और मैं आपके साथ वंदना पांडे। ऊपर वाला भी गजब का खेल खेलता है। कभी कोई हट्टा कट्टा आदमी चल बसता है तो कभी कोई ऊपर भगवान के पास जा चुका इंसान अचानक ही जिंदा हो जाता है। घटना ऐसी होती है दुनिया में जिसे सुनकर ही रोंगटे खड़े हो जाते हैं और कभी-कभी तो विश्वास भी नहीं हो पाता। लेकिन जब खुद एक छोटी सी बच्ची की माँ इस बात का खुलासा करे कि उसकी बेटी को डॉक्टर ने मार दिया, लेकिन वो अचानक ही अर्थी पर जिंदा होकर बैठ गई, तो फिर कैसे कोई इस बात से इनकार कर दे कि वो झूठ बोल रही है। सिर्फ वो माँ ही नहीं बल्कि पूरा परिवार इस दृश्य को अपनी आंखों से देखा है और पहले तो उसे अपने प्यार दुलार और उस लड़की से हुए लगाव को समझकर इसे नजरअंदाज किया गया। लेकिन उसके बाद जब उन्हें लगा कि लड़की सच में जिंदा हो चुकी है, क्योंकि कोई भी मरा हुआ व्यक्ति जिंदा होकर वापस नहीं आता, लेकिन जब ऐसा सच में उन लोगों ने बच्ची के साथ होते देखा तो उसे अस्पताल ले जाया गया, लेकिन बच्ची के साथ फिर वही घटना हुई और वो दुनिया छोड़कर वापस चली गई। ऐसा अक्सर फिल्मों में देखने को मिलता है, लेकिन इस बार ये सच में हुआ है। मेक्सिको की ये घटना है जहां, अ, सच में एक लड़की इन्फेक्शन की वजह से पहले उसकी मौत हो जाती है और उसके बाद वो अचानक ही जिंदा हो जाती है। जी हाँ, मेक्सिको के एक अस्पताल में इन्फेक्शन के कारण कैमिली रोक्साना नाम की तीन साल की बच्ची की तबीयत खराब हो जाने की वजह से उसे वहां पर एडमिट किया जाता है। इलाज के दौरान डॉक्टरों ने बच्ची को मृत घोषित कर दिया। बारह घंटे बाद जब बच्ची की ताबूत में डालकर अंतिम संस्कार की तैयारी की जा रही थी, तभी वो फिर से जिंदा हो गई, जिसे देखकर वहां के लोग हैरान रह गए। जी हाँ, पहले डॉक्टरों ने बच्ची की जान जाने की खबर परिवार को दी, जिसकी तेरह घंटे बाद अंतिम संस्कार की तैयारी चल रही थी। पूरे घर में मानो मातम छाया हुआ था। तभी अचानक पता चलता है कि बच्ची जिंदा है। बेहद ही हैरान करने वाला मामला है ये, जिसकी ये चर्चा अब सिर्फ मैक्सिको में ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में हो रही है। बच्ची की मां का कहना है कि बच्ची के पेट में दर्द के साथ उसे तेज बुखार भी था, जिसके बाद परिवार उसे डॉक्टर के पास ले गया। कैमिली को अस्पताल में एडमिट कराने की सलाह दी गई, जिसके बाद इलाज के दौरान ही उसकी जान चली गई।
तेरह घंटे बाद जब अंतिम संस्कार की तैयारी हो रही थी, तब बच्ची की मां ने देखा कि बच्ची जिंदा है। इसकी जानकारी पहले परिवार वालों को दी। उसके बाद सबको ये बात पहले झूठ लगी, लेकिन फिर सब सदमे में आ गए जब देखा कि बच्ची सच में जिंदा है। बच्ची की दादी ने देखा कि उसकी आंख की पुतलियां हिल रही हैं, बच्ची के रोने की आवाज भी आ रही थी, जिसके बाद परिवार वाले उसे फिर से अस्पताल लेकर चले गए। जैसे ही डॉक्टर ने बच्ची को देखा वो भी हैरान रह गए, क्योंकि पहली बार उनके पास ऐसा कोई मामला आया था जो मरने के बाद भी जिंदा हो गया था। लेकिन जैसे ही घर वाले डॉक्टर के पास ले जाते हैं, डॉक्टर बच्ची का इलाज करते हैं, उस दौरान बच्ची फिर से मौत के घाट उतर चुकी होती है, यानी कि बच्चे की जान जा चुकी होती है। अब घर वाले इस बात का जवाब मांग रहे हैं कि अगर बच्ची जिंदा थी तो उसे डॉक्टर्स ने मृत घोषित क्यों किया। अस्पताल प्रशासन पर बड़े सवाल खड़े कर रहे हैं और अब जांच भी की जा रही है कि गलती डॉक्टर्स की थी या फिर बच्चे के साथ कोई चमत्कार हुआ है। आप बताइए आपकी क्या राय है इस पूरे मामले को लेकर। अपनी प्रतिक्रिया आप कमेंट बॉक्स में साझा कर सकते हैं। वीडियो को भी शेयर कीजिए और बाकी अन्य खबरों को जानने के लिए जुड़े रहिए जनता जंक्शन के साथ। कैमरे के पीछे थे विशाल और मैं थी आपके साथ वंदना। धन्यवाद।